हाँ तो आज अपने स्टार्ट करेंगे वेरी इंपोर्टेंट टॉपिक संस्किर्ट में संधी ठीक है और संधी अगर आपने डंग से समझ लिना तो संस्किर्ट की अल्मोस्ट व्याकरण पर पूरी पूरी व्याकरण अगर आपको समझ आ जाएगे आपको संधी समझ लिना जैसे हैं हिंदी पड़ने के व्याइशे संदी समझना बहुत जरूरी है संदी की help उप्सरग में भी रहेती है संदी help परते में भी यह संदी की help अपनë way a should हिंदी में कर रहेंगे ऐ श Somewhere भी रहेती है तो संदी बहुत ज्यादा यूज है संदी का इसलिए संदी आपको complete पढ़ना है जैसे ही वीडियो डालूँगा तुरन उसी दिन आपका test भी होगा तुरन test भी होगा test का और answer की भी होगी तो आपको honestly check करना है ठीक है? बहुत ही शांदार तरीकी से अपने इसको start करना है ठीक है? तो आप heading लगाओ को संदी ठीक है? ज्यादा time waste ना करते हैं वे संदी के पराएं मैं basic लिए बता दूँ कि संदी को सहीता भी बोलते हैं द्यान रेकना संदी को सहीता भी बोलते है एक ही बात है संदी बोलो चाहे सहीता बोलो ठीक है? अगर मैं चोटे मोट इसके definition के बात करूँ हाला कि exam में definition नहीं आती लेकिन अपने को थोड़ी बहुत पता इससे जुगा होना चाहिए तो परिभाशा की मैं अगर बात करूँ तो आपको लिखना है कि दो वर्णों के दो वर्णों के मेल को संधी कहते हैं कैसी के लिए आपको यह समझना है कोई भी दो वर्णों थे उनके मेल को मला अपसी जुडाओ को मेल बोल दो जाए संधान बोल दो मेल को संधी कहते हैं पहले मेरी बात समझना है हालां कि मैं चाहूँ तो आपको पूरा वर्ण विचार पढ़ाओं जिसमें वर्ण, स्वर, वेंजर सब पढ़ें वो भी मैं कभी करवा दूगा क्यूंकि आपके कोर्स में नहीं लेकिन कोर्स में बलही मत हो उनकी हर जगे जरूत पढ़ेगी तो मैं कभी वो टोपिक भी करा दूगा आपको पढ़ना हो तो उसको पढ़ लेना ठीक है क्योंकि वो अपने हिंदी में सब जगे काम आता है तो दो वर्णों के परस पर मेल को या दो वर्णों के मेल को संधी कहते हैं या दो वर्णों के संधान को संधी कहते है ठीक है अब मैर्शी पानी नी के नुसार में बात करूँ तो पानी नी ये परिभाशा के में बात करूँ तो पानी नी नी परिभाशा क्या दी थी परे सन्नी कर्शय सन्नी नी में छोटे हो, तोड मात्ला हो जान रहा दिखना इसका मतलब यंदि उंब से हो सन्नी कर्शय सहीता इसका मतलब समझते हो आप definition हालागी आपके नहीं है लेकिन फिर भी इसको थोड़ा एक सिस्टम है डंग से पढ़ना है परे सनिक अर्षय सही था इसका मतलब हिंदी में लिखना चाहते हो इसका मतलब था अत्यदिक वर्णू की निकड़ता मैं ये बात समझे में आगई अत्यदिक वर्णू की निकड़ता मतलब क्या हुआ कि जैसे मैंने उधारण लिया उतारन के लिया कि मैंने सपोज लिया जन प्लस एक था पूरी बार समझना जन में यहां पर एक ही मातरा है यहां पर एक ही मातरा है यहां पर एक ही मातरा है दोनु आपस में यह देखो वरणू की अत्यदिक निकटता इनसे क्या बना यह सब बाते हम संधी में पढ़ने वाले हैं इसका मतलब अत्यदिक वर्णों की निकटता को संधी को सहीता या संधी कहते हैं यह पाणिनी definition है पाणिनी के नुसार यह definition है आपको दोनुई definition लण करनी है मतलब exam नहीं पूच्छाएगी लेकिन अपनको इसको याद तो कर लेने नोट्स बनाने अब exam में क्या पूचा जाएगा exam में आपको ऐसा रहेगा संधी देगा संधी विच्छेद करवा लेगा जैसे इसका जन प्लस यक्ता जनेक्ता बना ठीक है तो यह जो जनेक्ता बना केसे बना बता दूँगा आगे सारी process चलेगी यह जनेक्ता देदेगा और कहेगा संधी विच्छेद करो मतलब ऐसे टुकुडे करो और बताओ कि इसमें कौन सी संदी है एक योशन तो ये और एक आएगा ऐसे विच्छेद देदेगा और ये शब्द बनवाएगा ठीक है और फिर भी पूछेगा कि इसमें कौन सी संदी है पूरी बात समझ में आगे डेफिनेशन किसी भी संदी की नहीं पूछेगा ठीक है चलो ये बात है अपने एक्जाम की एकोडिंग चलने वादी है अब मैं बात करता हूँ संदी के भैद की परकारों की ठीक है तो संदी के भैद तो ध्यान एकना संदी के तीन भैद है बैसेकलिए मोटा मोट कीते भैद है तीन भैद होते है संदी कीते भैद होते है तीन कौन कौन से नमर एक अच नमर दो हल नमर तीन विसर्ग अच का मतलब स्वर संदी पूरी बात समझनो ठीक है हल का मतलब वेंजन संदी और विसर्व तो विसर्व की होती है ये तीन संदियां एक्चुल में इसके तीन परकार होते हैं ठीक है और अब अपन जो बात करेंगे वो पहले स्वर संदी की बात करेंगे इस स्वर संदी के खुद के आठ परकार है पुरी बात समझे ओ स्वरसंदी किते परकार है 8 परकार 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह स्वरसंदी के 8 परकार होते हैं फिर हल वेजन जन की बात करेंगे फिर विशन की बात करेंगे पहले अपन बात करें रहे हैं स्वरसंदी के ठीक है स्वरसंदी के जो 8 परकार है एक तो है सेवर्ण दिर्ख मंतलब लगबग हिंदी जैसे हैं सेवर्ण दिर्ख संधी ठीक है फिर वर्दी संधी क्योंकि मैं इस पड़ाउंगा उसे अनुसार लिख रहा हूं, नमर दो अपन पढ़ेंगे वर्दी संदी, नमर तीन पढ़ेंगे गुन संदी, अच्छा वैसे तो आगे पीछे कैसे नहीं पढ़ो, लेकिन मैं ये क्यों पढ़ाऊंगा, इसका सिस्टम है, क्योंकि आपको इनके रूल्स याद करवा दूँ समझ पारे हैं, हाँ, तो सेवर्ण संदी, सेवर्ण है याँ पर वर्ण है न, सेवर्ण संदी, सेवर्ण वीट संदी, वर्दी संदी, गुन संदी, यन संदी, फिर है आयादी संदी, आयादी, आयादी संदी, ठीक है, छटी पूर्ण रूप, पूर्ण रूप संदी, सात् पर रूप संधी लास्ट आर्ट भी है परकर्ति भाव संधी बस ठीक है बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है एजी है रूल लिखाऊंगा फोर्मले लिखाऊंगा फोर्मले को याद करना बड़ी इंट्रेस्टिंग है दूसरी बात टीचर के एक्जाम में बड़े बड़े कितने भी competitive एक्जाम दोगे आप आजगल संस्कृत की grammar को include कर दिया तो बहुत काम आएगी तीसरी बात ये जो संधी है ये सारी की सारी संधी हिंदी में भी helpful रहेगी तो हिंदी में आपके संधी है नहीं क्योंकि कोर्स में नहीं है तो ये चीज़े काम आजएगी मेरे बात समझ पारे हो शब्द सुद्धी वाकी सुद्धी में बहुत काम आने वाले चीज़े है और उपसरग पड़ते हैं क्योंकि जब आपको शब्द को तोड़ना आ गया तो पता चल जाएगा यह उपसर गई परते है कौन सी उपसर परते है पता चल जाएगा न कोई शब्द को तोड़ेंगे जब काम आएगी ठीक है तो यह structure आपको ऐसा बनाना है नमर एक पहले यहां तक लिखनेंगे बाद में फिर नमर एक heading लगानी है फरस्ट ऐसे वार रोमन वाला यह नमर लिखना एक और फिर लिखना अच सवर संदी ठीक है और उसके फिर आट परकार लिख लेना ठीक है यहां नमर एक आजाएगा अच या सवर संदी ठीक है और यह सवर संदी फिर नीचे टाइप आ जाएगे यह आपको heading लगानी है अब एक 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 संदी उठाएगे और फिर उसको उपन उसके rule नियम पढ़ते वे एक्जामपल पढ़ते वे चलेंगे ठीक है हाँ तो अब नमर एक लगाओ सेवर्ण दिर्ग संदी पूरी बात समझना सेवर्ण दिर्ग संदी यह पढ़ते हैं और यह जो सेवर्ण दिर्ग संदी है इसके चार फॉर्मुले आपको याद करने ठीक है डिवाइडेशन कर देता हूं एक फॉर्मुला यहां जाएगा ठीक है दो और दो आ जाएंगे इधर ठीक है यह चार फॉर्मुले अपनको पढ़ना है चार कौन- प्लस आ ठीक है यह फिर ऐसा लिखो इसको अच्छे से चारी बातें इसी में इंक्लोड हो जाएगी ए हो चाहिए आ हो और उसके प्लस में ए हो या धन में ए आ हो हमेशा आ ही बनेगा अभी सब समझ में आएगी फिर मैं बात करूं ए छोटा हो चाहिए बड़ा हो ए छोटा हो चाहिए बड़ा हो हमेशा बड़ाई होगा दिर का नाम से पता चाहिए दिर का मतलब बड़ा ठीक है वैसे ही मैं बात करूं छोटा उओ हो चाहिए बड़ाऊ हो चोटा उओ हो चाहिए बड़ाऊ हो हमेशा बड़ाऊ होगा ठीक है और लास्ट है री री छोटा हो चाहि चोटारी हो को वमेशा बढ़ारी ही होगा यह बात समाँझ में आ गई बस यह चार फोर्मूले आपको learn करने हैं और इन चारू फोर्मूलों से अपनी 7 दिर्कसंदी complete मेरी बात समाँझ में आ गई यानि की अब इससे क्या होता है अब इसको आपको बुक में हो सकता है यह बहुत ज़्यादा खुला मिले इसका मतलब यह है चाए ए हो और इधर भी ए हो आ हो चाए इधर ए हो वेसे ही आ हो समझना ना इधर वापस ए पर आता हूं करो जैसे मल्टिपले है करते हैं वेसे ए हो और ए हो तो भी आ होगा पिर ए हो अब आप आ जाओ चाहिए इधर ए हो आ हो या फिर आ आ हो दोनों तो भी आए होगा या फिर इधर ए हो और इधर आ हो तो भी आए होगा ये है मेरा मतलब कहने का इसको इससें इसको इससें इसको इससें कुछ भी हो, होना बड़ा आई है मेरी बात समझ में आगई, वैसे ही छोटाई छोटाई तो भी बड़ाई, बड़ाई छोटाई तो भी बड़ाई, फिर छोटाई बड़ाई तो भी बड़ाई, तो भी बड़ाई तो ये कुछ बाते हैं, आपको है जो एसे इन फॉर्मूला को समझहाना है मेरी बात समझ मैं आगए अब इन चारों पे 4-5-4 पाइं लेके चलेंगे ठीक है फिर अब हमेरे मैं एक्जाम्पल लेते हैं सबसे पहले अब लेते हैं आ का सुनढ़ा । एक और एक बात याने करना जित्ते में एक्जाम्प लिखा रहा हूँ ना वैसे यह very important exam selected example है इन्हीं को पढ़ लेना बस ठीक है तो पहला example है विद्या प्लस आले ठीक है तो देखो मैं पूरी बात समझाता हूँ विद्या में किसकी मात्रा है आकी पूरी बात समझना और आले मे किसकी मात्रा है आकी मतलब यहां पर धन से पहले यह प्लस का मतलब धन इस प्लस से पहले हमें मात्राइं चेक करनी है कि वो इन में से है क्या मेरी बात समझे यहां पर आ है यहां पर भी आ है तो आ और आ मिलके क्या हो जाएगा आ हो जाएगा तो विद्या ले पूरी बात स कभी संदी में नहीं लगतीwen ये सिर्फ संदी विच्छेद में लगती यह जैसे यह मात्रा के विच्छेद में लगती है आपर इस में मात्रा थी लेकिन यहां मात्रा नहीं लगेगी आखे 6 दिलोड करें समझने के लिए एक्जाम लिखना है नहीं जरूद नहीं है इसको एक्जाम में तो वैसा भी option आएगा आपकर, option system हो गया ठीक है तो यह आ और यह आम घेगा ठीकर निए अब मैं बात करूं रतन प्लस आकार यह रतनाकर होता है । रतन प्लस आकर भी होता है अब देखो यहां पर A और यहां पर A है रत्न नाम कुण लास्ट लक्ष्र में देखना है किसकी मात्रा A और यहां पर A तो A और A मिलके क्या बनेगा यानि कि रत्न अच्छा आले में यह हलंद क्या ना मोलते हैं इसको विसर तो विसर लगा नहीं है तो रत्न और ये आ की मात्रा ना में लग जाएगी, पूरी बार समझना, पर ये ना है, ना में बढ़ गया आ, तो ये बन गया ना, पूरी बार समझना गई, तो ये आ की मात्रा इसमें समाईत हो गई, तो ये हो गया ना, और कर रहे है, रत्ना कर रहे है, ठीक है, easy, रत्ना क मातर हो गया विद्याले हो गया और एक एक्जम्बल हो ले लो यथा प्लस अर्थ यथार्थ ले लो ठीक है यथार्थ में लूगा तो यहां पर आकी मातर है यहां एकी मातर है एक्जम्बल तो डेहरू है वैसे लेकिन दो तीन दो त्री एक्जम्बल हम लेकर चलेंगे तो आ बन गया तो यह हो गया यथारत है यथारत है यह जान रगना क्योंकि जो एक ही मात्रा में समाईत होगी तो होना तो आई है तो यथारत रतना कर विद्या ले ठीक है ऐसे ही में ए और एक्जाम्पल लेता हूं जिसमें बड़ी हो जाएगी जैसे कि श्री प्लस इश श्री प्लस इश है तो यहाँ पर ध्यान देना यहाँ पर है बड़ी की मात्रा बाई श्री में किसकी मात्रा है बड़ी की मात्रा और यहाँ आपको ई छोटा दिखे रहे दोनों मिलके क्या बनेंगी बड़ी तो सिद्धी सी बात है क्या हो जाएगा श्री का श्री रहेगा कि और आपने एक्जाम्पल ये सुनाओका बहुत बार, रवी प्लस इंद्र, ठीक है, रवी में यहां छोटी की मातरा है, इधर इंद्र में भी छोटी की मातरा है, और दोनों मिलके हो जाएगी बड़ी की मातरा, तो यानिक जो रवी था, तो रवी इंद्र, यहां पर बड़ी की मातरा यहां पर बड़ी की मातरा तो यह हो जाएगा गोरी शह यह है just you पूरी बात सुनना विषणू प्लस दिया तो यहां पर चोटा हूँ है और यहां पर भी छोटा भूओ है चोटा दो चोटा हूँ मिलके बड़ा कि तो विष्णौ उस्में कोई और नहीं आई यह आई ये ते रलो घ्लता होगा देखा धेंदले भानों में अदोग और यह वो जらいगा है यह आपने गुरू प्लस उपदेश तो तो यहां दियाँ न ने कहना यह अता है गुरू तो यह जाएगा गुरूरू दियान लगना रह में भी दो त्रेक रह होते हैं अगर आप रह को ऐसा लिखते हो तो यह रह छोटा है लेकिन अमलब और इसी में ऐसे गांट देतो तो रूप बड़ा है यह रूप छोटा है गुरू यह रूप बड़ा है पूरी बास में आगी बिना गांट दियावा चोटा गांट देके बड़ी मात्रा यह बड़ा रूप है इस सीज़ का जरूर जरूर दियान लखना तो यह बड़ेओ की मात्रा मतलब गांट आजाएगी तो गुरूप देश है तीक है गुरूप देश है यह बन जाएगा क्योंकि यह उ की मात्रा इसमें मर्ज हो गई तो बड़े उ की मात्रा बन गई इजी है ना गुरूपदेश हो गया हम में बात करता हूं री और बड़ारी चोटारी बड़ारी मिलके बड़ारी बनता है एक्जामपल यह आपने जैसे कि सुना भी होगा पित्र प्लस रिणम पित्र प्लस रिणम तो पित्र प्लस रिणम की बात की जाए तो यह बन जाएगा पित्रिणम कैसे बनेगा कि यहां पर हैं छोटारी चोटारी और यहां पर भी हैं छोटारी मालो चाहिए बड़ारी मालो होना तो पड़ा रही है तो यह बन गया पित्रिनम यह द्यान रखना यह जो रीकी मात्रा थी मैंने कहा था मात्रा यह कोई भी नहीं आईगी जब शब्स लिखेंगे यह मात्रा इसमें मर्ज हो गई तो यह बन गया पित्रिनम प्लस रिकार तो यहाँ पर नहीं होग defendant रिनी तो हो जाएगा करित्रिनी तो यह कुछ शब्द है एक्जम्प्र है जो आपको यह सिखा देंगे कि इसमें सेवन दिरिक्संदी है बस आपको चार रूल याद होने चाहिए वरना गड़बड हो जाएगी अब देखो कैसे पैचानिंग एक्जाम में एक्जाम में आपको हमेशा यह ध्यान र मातर हो हमेशां वहां पर सेवन दिरिक्संदी होगी इन अ संदिंर दें तो आपको पेचान केसे करना है लाइन याप पर इद देना यह कि मातरा आ पर और यहां पर जहां पर भी दिख जाए वहां हमेशा है समझ लेना सेवन दिरिक संदी है जो रूल है न वोई तो उनकी पैचान है मेरे बसमझ में आगई हाँ अज संदी या स्वरिक संदी का है नेक्स पार्ट बन पढ़ने हैं व्रदी संदी नाम ही व्रदी है मतलब मात्राओं की वरदी हो जाना छोटी है तो बड़ी हो जाना ठीक है बहुत एजी है तो नॉमर दो लिको वरदी संदी ठीक है और वरदी संदी की में बात करूँ तो इसमें फोर्मूले हैं पांच लेकिन है इजी देखो यह मैंने line wise क्यों चलाइता है यह A की मात्रा फिर A की साथ में E की मात्रा A की साथ में U की मात्रा यह तोड़ा system एटी रंग से बैट जाए आपको भी ऐसे पढ़ना है तो वरदी संदी के formula 5 कौन से बनेंगे बहुत easy है A के बाद में जान मुझे लिकरा हूँ ऐसा ठीक है पूरा समझना A के बाद में फिर A के बाद में क्या है बताता हूँ क्या कहना चाहरा हूँ है ठीक है 1,2,3 तो फिर A के बाद में और last फिर A के बाद में अब बाद सुनो यह मैंने लिखने का मतलब आपको याद easy लो जाएगा इसका मतलब यह हर कोई A के बाद में है A के बाद में A या के बाद में A या के बाद में A या के बाद है ठीक है तो A या आ के बाद में अगर छोटा A है तो I हो जाएगा होता न, A, I इसका मतलब एक मात्रा इसका मतलब दो मात्रा बड़ा का निफ्यूजन है मेरी बात सुनना जैसे मेरी बात सुनना मैं इसका एक्जामपल अगर लोगा तो आपको सारी डाउट के लिए रो जाएंगे मैंने का जन प्लस एकता जो एक्जामपल में लिया था फिरी बात सुनना यहां पर क्या है नमें A की मात्रा A की मात्रा इसमें A की मात्रा है तो A है यह A है तो A और A मिलके A और A मिलके बड़ा मतलब I हो जाता है इसका मतलब इन दोनों से बन गया I यान रहना जटन ना, I का मतलब दो मातरह हैं, कैसे है, कि यह I बना तो जो जन था, इस नैप पर दो मातरह लग जाएगी जन एक ता, पूरी बाद समझ पा रहे हो, I की मातरह नैप लग जाएगी, यह मैंने कहाता कभी आता नहीं है ये हो जाएगा मर्ज किसमे नमे ये जितनी भी मात्राइं किसी भी शब्द में नहीं आईगी ये बास डाउट क्लिए रहे न दियान लगना आई का मतलब दो मात्रा ठीक है फिर एया के बार्द में ओ हो तो आउ हो जाता है आउ मतलब वरदी वरती हो जाता है ओ से आउ दो मात्राइं लग जाती है फिर आपकी दिमांग मार्यों यहां पर छोटा ए लिया था अगर आई आजाई तो यहां पर ए तो भी आई होगा बड़े का तो वैसे ही बड़ा ही रहना है फिर यहां पर क्या आजाई अगर आउ आजाई तो क्योंकि यहां अगर ओ है तो भी आउ ही रहना है ओ आउ अंग है याद है और एया के बाद में री आजाई चाहिए वो री छोटा हो चाहिए री बड़ा हो अब यहां ध्यान रखना एया के बाद में री छोटा है बड़ा हो हो जाता है आर यह वेरी इंपोर्टेंट है क्या हो जाता है आर यह तो आओ यह आई यह भी आओ यह आई यह आपको चार-पांच फॉमले याद करने हैं मेरे साब से मुश्किल कुछ भी नहीं मेरी बास समझ में आ गई अब इन पर सब में दो तीन दो तीन एक्जांपल लेत है ठीक है जैसे एक एक्जांपल इस पर ले चूकर जनेक तावला अब एक एक्जांपल लेता हूं तथा प्लस एओ यहां पर किसकी मातरा है आकी इसमें किसकी एकी तो क्या बन गया तथेओ पूरी बास समझ में आ गई क्या आकी मातरा एकी मातरा तो बन गया क्या आई की म 2 मात्रा और I का मतलब 2 मात्रा इस बात को समझ लेना जिसको बारखडी नहीं आती तो बारखडी सीखने पड़ेगी बारखडी बोलते हैं ए-e-e-e-o-o-a-a-y-o-a explicar कि याद है, वो तो सीखना ही पड़ेगा द्यान रकना इसका मतलब दो मातर है, ठीक है? चलो ये बात है मेरे को बताने थी तथा पलस ए ले लिया जन पलस एक ले लिया, एक लेते हैं एक है पलस एक है इंटरिस्टिंग एग्जम्पल है एक है प्लस एक है और यह तत्थे हैं मगर एव में ऐसा है तो आप भी सर्ग लगा देना वो कोई बात था न ठीक है अब एक है इसमें भी एक की मातरा यहां पर ए है यहां पर ए है और ए और ए मिल की क्या बनेगा आपको पता है न आई बनेगा तो यह बन जाएगा यह ए इसमें मर्ज होगा के में तो यह बन जाएगा एक एक कैह है यानिकि यह आई एक की मातरा में लग गयी तो आई बन गया रहल वो लगेगा इसके पहले वड़ाए शप्ट पर पहले वर्ड पर तो कही है त extends सेय के बाद में ओ तो वह जता है अव जै यहां पर वह और जब एक के बाद में यह पिर आख के बाद में ओ तो आउ जाता है तो यह जाएगा ऑव किस पर लगएगा पहले बाले पर यानि कि वनोशदी इस मेरी बाहर लागी वनोशदी बहुत इस यह यह था फर्स्ट फ़स्ट ले लो जल प्लस ओग है है ऐसे ले लो गंगा प्लस ओग है बहुत यह फिक्स एक्जांप्ल उग्जांपल है यहां यह यह आउ़ तो मतलब आपको मातरा निकालनी है इसको मात्राव गाइब करना है, इस पर अपलाई करना है, तो जलोग है, आउ की मात्रा किस पर लग जाएगी? धन के पहले वड़े शब्त पर, ऐसे ही यह आ रहा हूँ तो क्या बन जाएगा? गंगोग है, ठीक है? काफी इस यह आ के बाद में ओ तो आउ हो जाता है, ठीक है यह आ के बाद में आई, तो आई हो जाता है, जैसे एक्जम्पली आपने महा प्लस एश्वरियम महा प्लस एश्वरियम तो अब ध्यान देना यहाँ आ की मातरा है ठीक है यहाँ आई की मातरा है तो क्या बनेगा आई बनेगा इसका मतलब यानि कि यह जो महा है वो बन जाएगा महे आई की मातरा लग जाएगी है हमेशा यह मात्रा इस पर लगती है चाहे कुछ ही हो जाए तो महेश्वर्यम यह क्या बन गया महेश्वर्यम ऐसे ही अपन बात करते हैं देव प्लस एश्वर्यम एश्वर्यम तो अभी क्या बन जाएगा यहां पर ए और आई है और आई तो क्या बन जाएगा आई तो देव पर आई की मात्रा लग जाएगी देवेश्वरियम देवे वह लिखना है as it is शेवारियम और यहां पर महा की जिगा महे भी आ जाए ना जैसे महा की जिगा महे आ गया तो A प्लस आई तो भी महेश्वरियम मन जाएगा तो इन शब्दों पर मत जाना यह सबसे आपको के से भी दिख़ो हैं एक प्लस एकार है धिल्ग प्लस के बाद में आई हो रहा है तो यहां पर हैं तो दिर्ग में भी देखो एकी मातर है соответ आप यहां पर किसकी मात्रा है दिर्ग में एक ही मात्रा है रह पर मत जाना रह तो मात्रा थोड़ी होती है अच्छा मात्रां को पता चली है न ए आ ई यह मात्रा ही होती है ठीक है और यहां पर ए हैं तो क्या बनेगा बताओ आई बनेगा ठीक है तो यह क्या बनेगा कि गई और बाकी कार है दिर गे कार है प्रैक्टिस करना बहुत असान है जान बूझ के मैं तोड़ तोड़ के लिख रहा है एक्जाम आपको तोड़ के नहीं लिखना अब एया के बाद में आउ हो तो भी आउ ही हो जाता है जिसें कि अपन लिया तव प्लस यानि की तउ उसमें आउ की मातरा थो तउ तउ तो ठीक है और बाकी दारीयम तो दारीयम ठीक है यह तुभल एक्शंपल स lived का से की अपन लेते हैं महा प्लस ओशदही महा प्लस ओशद। सुनाव एक्शंपल है बहुत बार आता भी है तो यहां देखो यहां पर आकी मातरा या आउ की मातरा आकी मातरा हो चाहिए और बाद में आउ की मातरा तो क्या बनेगा आउ बनेगा तो यह क्या बन जाएगा महोश शदी आउ लग जाएगा इस पर आउ की मातरा शदी 2 और आगर विखा रेंतल है तो आप विखालगे लगा दे न, ठीक है, तो यह थे एक्सम्बल एया के और आऊ Miles 2 झाएत्व ठीक है जनव, जनो और चित्यम। ठीक है? जनव़ चित्यम। ठीक है? यह A-A-A-A के बाद में OUT की तो OUT हो जाता है, है ना इजी? अब हैं, यह very important है, इसको अच्छे से समझ लेना, A-A-A-A-A के बाद में RICH होटा है। चाए, बड़ा तो R हो जाता है जैसे example यह आपने प्रे प्लस रिच्छती अच्छे से समझ लेना यहां मुश्किल थोड़ इसी पेदा हो सकती आपके प्रे प्लस रिच्छती अब सुनो यहां पर क्या है यहां पर क्या है री और एक की ए हो चाहे आ हो इकटा करना सिखाता हूँ कि अब यहां पर देखो क्या बना प्रे पहले से ही था और ए में और री मिलकी आर बन गया तो यानि कि री की जगे अब नया वर्ड कौन सा आ गया आर प्रे प्लस र प्लस छती पूरी बात सुनना प्रे प्लस आर प्लस छती आर बन गया, समझपा रही थोड़ा अलग सा रूल है, फिर समझो कि यहां पर एकी मात्रा है, यहां पर री है, ए और री मिल के आर बन गया, इसका मतलब इस री की जगे अब क्या बन गया, आर और यह प्रे हो गया आदा, आदा क्यों हुआ, क्योंकि प्रे में से अपने एको निकाल लिया, और जिस शब्द में से मात्रा को निकाल लिया जाता है, वो आदा हो जाता है, छोटी क्लास में पढ़ते था ना, शब्दों का जोड़ना, जैसे मैंने कह दिया, कि राम है, तो राम को जोड़ के बताओ, तो रे आदा, फिर उसमें आकी मात्रा, फिर में आदा, फिर उसमें एकी मात्रा, यादा है चोटी क्लास में, जब रे में आ जुड़ा तो रा बना, आदे में में जुड़ा तो में बना, बने गया ना, भाई, आदे रे में आ बना तो रा ब तो वो ए और री बन गिया आर तो प्रे आदा ए निकल चुका ए और री बन के आर और छती समझ गे अब आपको पता है ये दोनों जुड़ेंगे क्योंकि ए आ जितने भी मात्राइं होती है वो शब्द में नहीं लिखी जाती तो जब प्रे में आ जुड़ा तो बन गिया प् भलग से लिखता लिखा जाता है प्रार छती मतलब कि आदा रह तो आदा ऊपर लग जाता है उपर मतलब शब्द के लेकिन चैतौप तो लगन की सकता चे तो आदा है तो छह पूरा तो छह आपर लग जाएगा प्रार छती मेरी बात समझ ग्या ه क्या family important example है यहां के बाद में जब री आ जाए है ना फेसी example में हो ले लेता हूँ वसन प्लस रिनम पूरी बात समया वसन प्लस रिनम अब यहां पर नय है मतलब एकी मात्रा है रिया री की मात्रा है ए और री मिलकी आर बन जाएगा तो एसे यहां निकल के आज जाएगा आर तो नय आदा और आर अपने बन गया अपने फोर्मले से तो यह बन गया वसन और आ आर, मतलब यह रे आदा बनेगा, आर में रे आदा है, तो रे आदा, ओर जाएगा ने क्य ऊपर फिर, तो वसनारनम, मेरी बाद समझ मैं आ गई क्या, ऐसे आप रसे लख सकते हो दस प्लस एकांज यांपर एक आप्र यहां पर रही की मातरह है तो ए बन गया थे तो तो दशार यह था आपका एया से, ठीक है, तो यह very very important आपकी व्रदी संदी भी complete, ठीक है, ठीक है, और व्रदी संदी की पेचान बता जेते हूं आपको, पेचान बता ना बोल गया, तो आपको आई और आउ की मातरा जिन शब्दों में दिखे, मतलब व्रदी शंदी है, यह क्यों कह रहा हूं, कि जैसे आपको शब्द दिखा, महोशदी, है न, तो आपको यह आउ की मातरा दिख रही है, इसका मतलब आप इसको तोड़ लोगे, जहां मातरा लगी वहीं से तोड़ना है, महा प्लस ओशदी, मेरे बात समझ में आगई, तो यहां पर आउ और ओ मिलके आउ हो जाता है, न, तो यह कुछ बाते मुझे बतानी थी आपको, दो संदी मैंने करवाई है, क्यों अब जित्ती भी आगी संदी बनेगे, उसमें टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि स्टार्टिंग संदी को अगर आपने अच्छी कर ली, तो संस्केट में सारे टोपिक एजी ली हो जाएंगे, तो वीडियो ज्यादा बड़ा ना बने, इसलिए अपन इतना ही करेंगे, ठीक है, ओके